तो आइए भगवान के दरबार में चलते हैं, थोड़ा गीत गाते हैं, थोड़ा मुस्कुराते हैं, थोड़ा कीर्तन गाते हैं, अब प्रभु की आरती करते हैं। आरती का अर्थ होता है आर्त भाव से अपने, अपनी पीड़ा को परमात्मा तक पहुंचाना। कि वह क्यों करुणा का सागर है, दया का सागर है, महान सागर है। हम अपनी भक्ति, अपना प्रेम, अपनी करुणा परमात्मा को निछावर करें। लेकिन प्रश्न यह होता है कि क्या हम ऐसा कर पाते हैं? मंदिर में हम प्रतिदिन जाते हैं, तो क्या हम अपनी भावना को, अपने भाव को, अपनी पीड़ा को परमात्मा तक पहुंचा पाते हैं? ऐसा कर नहीं पाते, क्योंकि मन में जो विकृति चढ़ी हुई है, मन में जो विकार भरा हुआ है, मन में जो हमारी जितनी भी बुराइयां हैं वो सब भरी हुई है। हम परमात्मा के पास जाते जरूर हैं, अपनी पीड़ा को लेकर, अपनी भावना को लेकर, जब परमात्मा मुझे सुखी बना, मुझे शांति दे, मुझे जस दे, मुझे आयु प्रदान कर, लेकिन वहां जाते ही हमारी आंख बदल जाती है। हम परमात्मा से धन, वैभव, रुपया, पैसा, सोना, चांदी सब मांगने लगते हैं। हम आत्मसमर्पित नहीं हो पाते। मैंने कहीं लिखा, जब भाव समर्पण मन, मन से हो, जब भाव समर्पण मन से हो, वहां तर्क वितर्क नहीं होता। जब भाव समर्पण मन से हो, वहां तर्क वितर्क नहीं होता। आस्था का जहां समर्पण हो, आस्था का जहां समर्पण हो, वहां खंडित विश्वास नहीं होता। विश्वास खंडित नहीं हो, विश्वास टूटे नहीं। हमारी मीरा ने कितना भरोसा किया होगा, जहर का प्याला सामने आया और वह पी गई, क्योंकि उसको भरोसा था कि कन्हैया उसे बचा लेगा। द्रौपदी को भरी सभा में वस्त्र हरण किया जा रहा था, द्रौपदी को भरोसा था कि कन्हैया जरूर आ जाएगा। हाथ जोड़कर प्रार्थना की और कन्हैया को वहां जाना पड़ा। लेकिन हम नहीं पुकार सकते, मन में पाप भरा हुआ है, छल भरा हुआ है, कपट भरा हुआ है, हम कैसे पुकार लगाते हैं, यह महत्वपूर्ण बात है। परमात्मा तक हमारी पुकार पहुंच नहीं पाती।
हम मंदिर में आकर खड़े हैं परमात्मा के सामने हाथ जोड़कर, क्या सचमुच हम खड़े हैं आखिर हमारा मन कहीं दूसरी जगह छूट गया है? हम मंदिर में आए हैं तो क्या मंदिर में हैं हम? हम लोग मंदिर में नहीं होते हैं, हम मंदिर के बाहर होते हैं। हमारा मन दुकान पर होता है, हमारा मन मित्रों के पास होता है, हमारा मन किसी व्यापार में लगा होता है, हमारा मन मंदिर से बाहर खड़ा रहता है। हम शरीर लेकर मंदिर में जरूर खड़े हैं, लेकिन हमारा मन मंदिर के बाहर खड़ा रहता है। यही दुर्भाग्य है हमारा। हम मीरा नहीं बन पाते हैं, हम द्रौपदी नहीं बन पाते हैं, तो हमारी पुकार कैसे सुनेगा कन्हैया? हम अपनी पुकार कैसे सुनावे प्रभु को? एक ही रास्ता है, जब भाव समर्पण मन से हो, समर्पण हो जाए, अब परमात्मा के चरणों में जब हम विलीन हो जाए। मुझे पता क्या है, हम मंदिर में खड़े हैं कि चौराहे पर खड़े हैं, बेहोश हो गए। जब तक बोध रहेगा मन में, हम मंदिर में खड़े हैं, हमारे कपड़े ठीक हैं कि नहीं, हमारे हाथ में फूल की डाली है कि नहीं, प्रसाद क्या लाए, यह सब होता रहेगा तो परमात्मा भी कहेगा ये तुम यही देखते रहो, फूल की डाली देखते रहो, तुम तुम कपड़ा को वस्त्र को सरियाते रहो, मैं चला, मुझे मेरा आशीर्वाद तुम्हारे पास नहीं जा सकता है।